बच्चे जो है जितना ज़्यादा उनको पता लगता जा रहा है कि हम किस आधार के उपर टीशिर्ट को नीचा दिखा सकते हैं तो वो उसका दुरूपियों करने लग गए हैं देखें मेरे तो व्यूज इसमें बहुत क्लियर हैं पैसे से कभी एजुकेशन नहीं आती अगर ज़्यादा पैसों से एजुकेशन आती तो शायद जितने भी अमीर कनारें के लोग हैं आज शिक्षावले भाग के अंदर सर्वोच पद के उपर हो देखें एजुकेशन के नेवर भी बार्ड विद मानी यह तो एक इनहरेटेड क्वालिटी भी होती है और किसी में अगर दवी हुई आस्पेक्ट होता है तो उस आस्पेक्ट को निकालने का भी काम होता है जो दूजन करते हैं कि उसमें एक क्वालिटी है और उस क्वालिटी को वो उसके अपॉर्डिंग बढ़ा सके तो मेरा यहां इस पच्छ एक मानना है कि एजुकेशन एक निरंतर प्रक्रिया है और बच्चों को उदेशी देना कि इस पढ़ाही का वो क्या लाब कैसे ले सुरे तो यहां मैं ऐसे सैमत नहीं हूँ कि पैसे से एजुकेशन आती हूँ आपने बहुत ही अच्छा प्रशन किया देखे मैं यदि अपना स्वैम का नुबह बता हूँ तो यहां एक्ट का उदेश है बहुत अच्छा है जो वंचित वर्ग है उसको पढ़ने का मौका मिले इसमें दुराय है ही नहीं और बहुत ही अच्छा है लेकिन उसमें यह जो प्रविजन है कि किसी को भी फेल नहीं किया जाए यहां कुछ हद तक मैं सहमत नहीं क्योंकि जो बच्चा काबिल है उसको ग्रेट के साब से आगे बढ़ने का मौका मिलना चाहिए और यदि बच्चा उस ग्रेट के अकॉर्डिंग नहीं आ रहा है तो कोई प्रयास ऐसे उत्तम होने चाहिए जिससे कि उस इस तर पर आ सके वरना साल-दर साल उसको बढ़ाते रहें तो उससे तो बहुत नुक्सान हुआ है एक नहीं ऐसे कई एक्जाम्पिल है जो एड्मिशन के लिए हमारे यहां पर आए और उनका इस तर जब हमने देखा उनके पास माक्षीट है टीसी है सिक्स क्लास पास करके आगया और बच्चे को नॉलिस थर तक की नहीं है प आपके अगर स्टेट में कई बोर्ड हैं तो सब के लिए पॉलिसी होनी चाहिए यह नहीं कि एक पर्टिक्लर बोर्ड के लिए तो आप फिफ्ट बोर्ड भी कर दें और एट बोर्ड भी कर दें और ऐसा नहीं कि बाकी बोर्ड को आपने फ्रीच वोड दिया हाला कि एट त कुछ हद तक मुझे गलत लगता है वर्तमान में भी आप देखेंगे कि पिछले दस साल के पहले का माहूल अब जो दस साल से माहूल है इसमें वर्षदर वर्षद निरन तर्व गिरता ही जा रहा है इस तर्व गिरता जा रहा है क्योंकि आव विश्वास की भावन बढ़ है अगर अपने कोई कारे कर रहा है वह यह रहा है कि पेरेंट्स सोचते हैं कि सावी पैसे के लिए कर रहा है जबकि टी-शर की बावना यह नहीं होगी बच्चे जो है जितना जादा उनको पता लगता जा रहा है कि हम किस आधार के ऊपर टी-शर को नीचा दिखा सकते हैं तो वो उसका दुरुप्यों करने लग गए हैं बहुत छोटी सी बात के लिए इस प्रकार का माहूल बन जाता है कि वो भविश्य के लिए एक तरीके से खिलवार हो रहा है जबकि यह आधार गूत बात है कि आप विश्वास के उपर ही सब चीज करते हैं क्या पेरेंट्स जमार कराके स्कूल में बच्चे को छे गंड़े के लिए बैशते हैं पूंतिया विश्वास ही तो है जिस कारण से बेशते हैं टीचर भी अपनी तरफ से भरपूर देता है यह कहना गलत होगा कि टीचर गलत कारे करते हैं लेकिन यह सकते हैं कि सौ में से सौ प्रतिशत ऐस प्रतिशत कोई गलत कहीं पे है इसका ताथ पर यह नहीं लगता कि हम सब को इसमें दोशी ठेरा के ऐसे नियम बना दें तो जो बूल प्रशना पें किया था उसका दुष्प्रभाव मैं आपके सामने लग सकता हूं कि डेफिनेटली लेक ओफ कॉंफिडेंस के कारण टीचर भी अब डड़ता है वो क्यों अपना सरुवत्म देगा जो बच्चे में एक उद्देश्य पूर्ण बात पैदा करने के लिए या इस प्रकार का माहौल की बिटे उनको सब कुछ बहुत अच्छा मिले आटीचर कहेगा कि अगर मुझसे तनिक भी कोई गलती हो जाएगी य और अगर आप मेरी बात को थोड़ा भी तवस्दा दें तो मैं तो कहूंगा कि यह डिटेरियोरेशन के वर इसली है कि हमारे के अंदर जो धर्म संबंदी बाते हैं मानौ धर्म संबंदी वो बातें गॉन कर दी गई हैं आप देखें भाशा का या गनित के ओपर या साइंस सब्सक्राइब कर देखें तो यह जो बाते हैं इस बातों को गॉन कर दिया गया है तो यदि स्लेवस के अंदर आप मानौ धर्म से रिलेटेड जो सर्वपरी मैं अपने विक्ति का दिशा रखता हूं कि भगवत गीता से बढ़कर कोई भी ऐसा ग्रंत नहीं है जो आपको सिखा सके यदि हमारे उसके अंदर बच्चों को शुरू से उसका को ग्यान दिया जाए कारण ही नहीं बनता कि कोई डिटरियूरेशन है मैं तो इस पस्ट यह बात अपनी रखना चाहूं करूं कि कोई भी एक टीचर उन सामने बैठे वाले सब इस्टुडेंट के लिए र अच्छी चवी आप उन बच्चों के सामने प्रेजेंट करते हैं तो बच्चे उसको फालो करने की कोशिश करते हैं और वही टीचर की आप एक बिगरती चवी सामने प्रेजेंट करते हैं तो बच्चे उसको भी फालो कर सकते हैं इसलिए अगर भविशे की चिंता कर रहे ह और बविशे का मतला हमारे सुनेरे बच्चे जिनका बविशे सुन्दर है हम उनके सामने एक अच्छे टीचर की चवी प्रेजेंट करें उनके सामने ऐसा रखें कि टीचर ये कारे करता है उसको क्या-क्या समस्या आयती है लेकिन वो सारी समस्याओं को दरकिनार करते वे आप वो अपने गुरू को देखते थे कि हमारे गुरू जी क्या करते हैं कैसे करते हैं तब जाकि वो उनको अरुपूर फॉलो करते हैं बहुत सारे एक्जाम्पिल हमारे साथ हैं इसलिए बेश्टलकुल आपने अच्छी बात रखी है कि टीचर्स की छबी को सुदाहने वाली बा मैं इसको एनलाइस करने के लिए थोड़ समय चाहूंगा यानि मैं आपको बहुत विस्रित में बता सकते हूं जो मेरे व्यूज हैं दोशी कौन क्या बच्चा बिलकुल नहीं क्या स्कूल वाले कुछ हद तक अभिभावक मेरे ख्याल से सर्वों परी क्योंकि हम आशाएं क के इंद्रित कर लेते हैं अपने इस अबोद वालकों पर जो वह बहुत छोटी क्लासेज में है और हम स्वेमी तैय कर देते हैं कि बच्चे तुझे आयाइटी करनी है या तुझे डॉक्टरेट करनी है या तुझे स्टार्टेट बनना आए चाहे हैं यानि हम अपनी इच् चाहिए तो वह इसी टाइप की कोचिंग वालों को प्रमोट कर देते हैं बच्चों का क्या दोश है इसके अंदर लेकिन पिस्ते बच्चे हैं अगर हम यह मान के चलें उठाके देखें कि कितने बच्चों ने क्यों आत्मत्याई की हैं तो उसमें आपको 98% 99% कोचिंग के क योग हो सकता है लेकिन मैं अगर यह मान के बड़ा आजीव सा मैसूस करता हूं कि 90% का बच्चा क्यों कोचिंग की जरूरत है उसको क्या मेरे स्कूल का टीचर जो उसको एक सब्जेक पढ़ा रहा है क्या वो इसकाबिल नहीं है कि उसको लाइक बना सके कोई भी अगर इस इस विध्याले के अंदर आस्ता कभी आया है रिकॉर्ड है 49 वर्ष पढ़ाना ब्राइट फिचर संस्ता हमारी है एक केस ऐसा नहीं होगा जिसको कि हमने डमी एडमिशन कभी सोचा भी हो और आज भी स्वातरन में अगर हमें बच्चे कम हुए थोड़े मैं स्विकार करता ह हो आपके इस चैनल पर हो सकता है कोई भी कारण रहा हो लेकिन डमी एडमिशन देना मेरे सिद्दानतों के खिलाफ है तो यह चोटी ग्लासेज में कोचिंग का पैटरन लगा दिया है यह भी यह जाल है कोचिंग सेंटर वालों का जिससे बाहर आना चाहिए और इसमें हमें स्वयोग चाहिए हमारे माबाप का जो यह समझ सकें कि कोचिंग कोई सॉलुशन नहीं है बच्चा मेहनत करना सीखे हम टीचर्स मेहनत कराएं जो हम स्कूल में पढ़ा रहे हैं वो भी मेहनत कराएं और फिर बच्चे का जो प्रारब्द है उस पे भी हमें विश्वास करना चाहिए वो अपनी मेहनत कर रहा है बाकी फॉल उपर वाला देगा बहुत अद्वत प्रियास है बहुत अद्वत प्रियास है देखिया अनौल जी को तो मैं शुकाम नहीं दूंगा कि उन्हों इस आधार के ओपर एक फिल्म बनाने करने ने लिया है यकीन मानिएगा कि इस प्रिकार के फिल्म में ही समाज के अंदर दीरे दीरे जो गलत बातें फैल रही है उसको छाटने के काम आएंगे मेरा बहुत इसपस्ट मानना है कि जब तक आप एक टीशर के अच्छी शवी बच्चों के सामने नहीं रखेंगे बच्चे जो हैं टीशर को आदर देना सकते हैं ना की अच्छी खरिदारी करतें को इकात कंकर आगे लेकिन पूरा का पूरा समान खराब है ऐसा तु नहीं मान सकते हैं तो बाकि जो अच्छा समाने कमसे को मुस्की तो टारिफ की दिए तो आप जदी अच्छी Bातें सामने रखेंगे तो आपकी जो सömर वहिशेम बच्चों के माद्यम से इंदुस्तान का है, हमारे देश का है, हमारे भारत का है बहुत अच्छा आपको नजर आएगा सुरने माइ फ्यूशर डेफिनेटली अच्छा होगा यदि हम टीशर को एक अच्छे रोल मॉडल के तरह सामने चित्रित करें